नमस्कार साथियों, आपका हमारे YouTube channel jugal technical में हार्दिक स्वागत है। मैं जुगल राठौर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे shala darpan scholarship पोर्टल से प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति आवेदन सत्र 2022-23 बढ़ना शुरू हो चुके हैं। आपको प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति आवेदन किस प्रकार करने हैं उसकी पूरी जानकारी step by step online process किस प्रकार करनी है मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, जिसमें आपको दस्तावेज़ क्या-क्या चाहिए, विद्यार्थियों की कौन-कौन सी डिटेल आपको अपडेट करनी है और आधार जनआधार authentication और अंतिम दिनांक, सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो कंप्लीट पूरा वीडियो देखें और आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि ऐसी लेटेस्ट जानकारी लगातार मैं आपको देता रहता हूं। तो शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दस्तावेज़ की। क्या-क्या दस्तावेज़ आपको प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति जो आवेदन आप कर रहे हैं उसके लिए आवश्यक हैं। तो देखिए, यहाँ पर जो सबसे पहले हैं वो यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र जो है विद्यार्थी का वो होना चाहिए। इसके बाद उसका मूल निवास भी यहाँ पर होना चाहिए, यानी कि जाति प्रमाण पत्र और मूल निवास दोनों होने चाहिए। इसके बाद देख सकते हैं आप यहाँ पर आय संबंधित प्रमाण पत्र जो माता पिता की आय है उससे संबंधित जो भी दस्तावेज हैं वो आप ज़रूर लें। इसके बाद देखिए यहाँ पर जो है आधार और जनआधार authentication, तो स्टूडेंट का आधार और जनआधार authentication आपको करना ही है। ये भी प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ कि आधार जनआधार authentication आपको किस प्रकार करवाना है, करना है। तो यहाँ पर आधार और जनआधार authentication होगा तभी स्टूडेंट की प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति जो है भर पाएगी। और यहाँ पर बैंक डिटेल जो जनआधार है उसमें बैंक डिटेल जो है वो अपडेट होनी चाहिए। जनआधार पर जो बैंक डिटेल है वो लिंक होनी चाहिए। वैसे तो सभी जनआधार में मम्मी का अकाउंट है वो लिंक है। अगर आप यहाँ पर स्टूडेंट का अगर खाता है तो उसको भी जनआधार से लिंक करवा सकते हैं, तभी स्टूडेंट के खाते में वो आएगी। तो इस प्रकार यहाँ पर जो प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति हैं उसके लिए जो आवश्यक दस्तावेज है वो सभी दस्तावेज मैंने यहाँ पर आपको बता दिए हैं। हो सकता है आपके बीपीएल स्टेटस हो, बीपीएल कार्ड, तो वो भी आप यहाँ पर उसको ले लें। और यहाँ पर जो जन्म प्रमाण पत्र हैं वो भी आप लगा सकते हैं। इस प्रकार यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, आवश्यक दस्तावेज हैं, वो आप कंप्लीट कर लें। इसके बाद आपको किस प्रकार ऑनलाइन प्रोसेस करनी है, किस प्रकार पूरी जानकारी कंप्लीट करनी है, तो वो भी देखिए। इसके बाद देखिए, जैसे ही दस्तावेज आपके पास कंप्लीट हो जाते हैं, दस्तावेज आ जाते हैं, तो आपको स्टूडेंट की डिटेलें किस प्रकार फिल करनी है और किस प्रकार आपको जो है scholarship के लिए अप्लाई करना है। तो सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो shala darpan स्कूल लॉगिन है उस पर आपको क्या-क्या काम करने हैं। तो shala darpan स्कूल लॉगिन आपको आईडी पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर जो है जो स्टूडेंट का टैब नज़र आता है, देखिए विद्यार्थी वाला, यहाँ पर आपको विद्यार्थी टैब में उसकी जो है जानकारी कुछ चीज़ें हैं वो अपडेट करनी है। तो सबसे पहले आपको इसी पर क्लिक कर देना है।
जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको दो काम यहाँ पर जो करने हैं वो है, पहला काम है यहाँ पर विद्यार्थी विवरण प्रविष्टि प्रपत्र नाइन। यहाँ पर आपको स्टूडेंट की जो पूरी डिटेल है, यानी कि विद्यार्थी का पूरा विवरण है, उसकी प्रविष्टि आपको प्रपत्र नाइन में करनी है। तो उसकी कंप्लीट जानकारी मैंने पहले ही वीडियो बनाकर दे रखी है। यहाँ पर मैं उसकी जानकारी आपको नहीं बताने वाला कि प्रपत्र नाइन आपको किस प्रकार फिल करना है, तो इस वीडियो आपका जो है काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो प्रपत्र नाइन में आपको जानकारी किस प्रकार फिल करनी है, अगर वो वीडियो आपको देखना है तो ऊपर आई बटन पर मैं लिंक दे दूँगा। इस लिंक पर क्लिक करके आप पूरी जानकारी ले सकते हैं कि प्रपत्र नाइन किस प्रकार भरना है। तो आपको विद्यार्थी का विवरण पर जो प्रविष्टि है प्रपत्र नाइन ये कंप्लीट कर लेना है। ये जैसे ही कंप्लीट हो जाता है तो यहाँ पर देखिए आपको लाभार्थी योजनाओं के लिए अनिवार्य छात्र सूचना, ये नया टैब प्रारंभ हुआ है। इस टैब में आपको जो विद्यार्थियों की जो लाभार्थी योजना है उसकी सूचना अपडेट करनी है। वैसे तो मैंने भी इसका पूरा कंप्लीट वीडियो बना रखा है कि लाभार्थी योजनाओं के लिए अनिवार्य छात्र सूचना आपको किस प्रकार फिल करनी है, जिनको भी छात्रवृत्ति मिलने वाली है। तो अगर आप वो वीडियो भी देखना चाहते हैं कि लाभार्थी योजनाओं के लिए छात्र सूचना किस प्रकार अपडेट करें, तो इसका भी मैं ऊपर आई बटन पे लिंक दे दूंगा और सारे जो वीडियो मैं आप बता रहा हूं उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगे, वहां जाकर भी आप इनको देख सकते हैं। जिसके बाद आपने जैसे ही विद्यार्थी विवरण प्रविष्टि प्रपत्र नाइन कंप्लीट कर लिया, लाभार्थी योजनाओं के लिए अनिवार्य छात्र सूचना वाला कंप्लीट कर लिया। इसके बाद दोस्तों जो स्कॉलरशिप पर आपको जो विद्यार्थियों की प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप है वो भरनी है, तो यहाँ पर आपको कार्मिक वाले ऑप्शन पर एक जो नया टैब है जो इंचार्ज mapping वाला, वो भी आपको कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर आपको कार्मिक वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर कार्मिक वाले ऑप्शन में आपको जो स्टाफ वाला ऑप्शन है, यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलता है work incharge mapping. Work incharge mapping आपको करनी होगी, तभी आप स्कॉलरशिप पर जो हैं स्कॉलरशिप भर पाएंगे। तो यहाँ पर जो वर्क इंचार्ज mapping है, जिस भी कक्षा जिस भी अध्यापक को आप वर्क इंचार्ज बनाना चाहते हैं उसकी वर्क, वर्क इंचार्ज mapping आप कर दें। इसका कंप्लीट वीडियो भी मैंने पहले ही बना रखा है, अगर आपको वीडियो भी देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां जाकर इसको भी देख सकते हैं कि वर्क इंचार्ज mapping किस प्रकार करनी है। वर्क इंचार्ज mapping Rajshri योजना है या प्री मैट्रिक पोस्ट मैट्रिक की छात्रवृत्ति हैं, उसके लिए सभी के लिए आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद देखिए जैसे आपने वर्क इंचार्ज mapping प्रपत्र नाइन और जो ज़रूरी सूचना अपडेट कर दी है, जो ये तो आपको यहाँ पर shala darpan स्कूल लॉगिन से कंप्लीट कर लेनी थी। अब जो आपको स्टूडेंट का आधार और जनआधार authentication करना है, वो जो अध्यापक हैं जिनकी इनकी mapping हो रही है, क्लास टीचर mapping, या ये देखिए यहाँ पर कक्षा अध्यापक mapping जिनके भी हो रही हैं, वहाँ वो उनको आधार और जनआधार authentication करना है। उसकी प्रोसेस क्या है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए।
तो देखिए जो आपको आधार जनआधार authentication करना है वो shala darpan स्टाफ लॉगिन से होगा। तो shala darpan स्टाफ लॉगिन आपको आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेना है, जिनके भी जिस अध्यापक के भी ये mapping हो रही है। अब यहाँ पर देख सकते हैं आपको नीचे एक लिंक मिलता है, देखिए click here to authenticate student Jan Aadhaar. आप इस बटन पर क्लिक करके भी जनआधार authentication कर सकते हैं, या फिर आपको यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर नीचे आपको जो जनआधार authentication है वो मिल जाता है। ऐसे ही तो एक ही बात है, तो आप यहाँ पर इस पर क्लिक कर दें और जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर authentication की डिटेल आ जाती है। यहाँ से गेट क्लास डाटा आप यहाँ पर ले सकते हैं। यहाँ पर वो क्लासेज आ जाएगी जिनके यहाँ पर आपको जो authentication करना है, जैसे सिक्स सेवन क्लास हैं और उनका authentication आप यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। इसकी जानकारी मैं आपको यहाँ पर नहीं देने वाला हूँ कि आधार और जनआधार authentication आपको किस प्रकार करना है, क्योंकि इसका मैंने पहले ही एक कंप्लीट वीडियो बना रखा है कि आधार authentication और जनआधार authentication आपको किस प्रकार करना है। अगर आप उसकी जानकारी लेना चाहते हैं तो उसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे दूँगा और ऊपर आई बटन पर भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करके आप उसकी पूरी जानकारी ले सके ले सकते हैं कि authentication आपको किस प्रकार करना है। अब दोस्तों सारे काम आपने कर लिए हैं, जनआधार आधार authentication आपका हो चुका है। आपने प्रपत्र नाइन और जो ज़रूरी सूचना है और जो इंचार्ज mapping आपने कंप्लीट कर ली है। तो इसके बाद आपको scholarship के लिए अप्लाई करना है, तो किस प्रकार करना है, तो चलते हम जो shala darpan scholarship का पोर्टल है उस पर। तो देखिए तो देखिए मैं आ चुका हूँ shala darpan के होम पेज पर। यहाँ पर आपको जो होम पेज नज़र आता है, यहाँ पर लॉगिन पर आपको क्लिक नहीं करना, आपको नीचे चलना है और यहाँ पर आपको अलग-अलग पोर्टल नज़र आते हैं। देखिए जो पोर्टल आपको यहाँ पर नज़र आ जाएंगे। देखिए shala darpan पर जो भी पोर्टल चलते हैं, यहाँ पर सभी प्रकार के पोर्टल आपके सामने यहाँ पर देखिए इस लाइन में चलते हुए आपको नज़र आ जाएंगे। यहाँ पर आपको एक पोर्टल नज़र आता है जो scholarship वाला है, वो आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगा। देखिए ये रहा यहाँ पर scholarship, इसी scholarship वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है और जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए ये देखिए आप यहाँ पर इस प्रकार जो scholarship वाला पोर्टल है इस पर आप पहुँच जाते हैं। और यहाँ पर देखिए आपको थ्री लाइन नज़र आ रही है, देख सकते हैं आप यहाँ पर। इसी थ्री लाइन पर आपको लॉगिन वाला ऑप्शन नज़र आएगा। देखिए यहाँ पर आपको लॉगिन वाला ऑप्शन नज़र आ जाता है, इसी लॉगिन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर नीचे आपको देखिए जो इंचार्ज लॉगिन और स्कूल ऑफिस लॉगिन, जिस टीचर को हमने यहाँ पर इंचार्ज बनाया है जो scholarship के लिए, तो यहाँ पर इंचार्ज लॉगिन पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर नीचे देखिए इंचार्ज स्टाफ आईडी, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर जो स्टाफ आईडी है वो आपको फिल कर लेनी है। इंचार्ज स्कूल आईडी, जो स्कूल की एनआईसी आईडी, स्कूल की एनआईसी आईडी है वो आप यहाँ पर फिल कर दें। इसके बाद जो स्टाफ आईडी और पासवर्ड है वो पासवर्ड आप यहाँ पर फिल कर दें और कैप्चा भर दें। और जैसे आप यहाँ पर सारी जानकारी फिल कर लेते हैं, इसके बाद आपको लॉगिन पर क्लिक कर लेना है। लॉगिन करने के बाद देखिए जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए scholarship type to work on, यहाँ पर इस प्रकार आपको पॉपअप नज़र आता है। यहाँ पर सबसे पहले आपको सेशन और जो टाइप ऑफ स्कॉलर है वो सेलेक्ट कर लेना है। जैसे यहाँ पर सेशन अभी देखिए ओनली एक ही सेशन है बाईस तेईस, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर टाइप ऑफ स्कॉलर देखिए यहाँ पर दो प्रकार की टाइप आपको मिलती है, प्री मैट्रिक पोस्ट मैट्रिक। तो मैं यहाँ पर आपको प्री मैट्रिक की जानकारी दे रहा हूँ, तो आपको प्री मैट्रिक पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन दे रखा है, इसी ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने देखिए आपके यहाँ पर विद्यालय की जानकारी, सेशन वगैरह सारी डिटेल आ जाती है। नीचे आपको चलना है। इसके बाद आपको जो डैशबोर्ड है उस पर कुछ जानकारी दिखती है। जैसे यहाँ पर देखिए टोटल एप्लीकेशन आपने यहाँ पर कितने के लिए अप्लाई कर दिया है, तो ये देखिए मैंने अभी यहाँ पर एक का अप्लाई कर रखा है। वेरीफाइड एप्लीकेशन जैसे वेरीफाइड हो जाता है और यहाँ पर जो इनकम वगैरह उनकी शो हो जाती है। यहाँ पर देखिए amount distribution to office for payment, तो यहाँ पर भी वो अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट की जो है शो हो जाती है। टोटल स्कॉलरशिप देखिए यहाँ पर सोलह प्रकार की स्कॉलरशिप यहाँ पर बता रखी हैं। जो आपको स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना है तो सीधा हम बात करते हैं स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कैसे करें। तो यहाँ पर देखिए इधर साइड में आपको डैशबोर्ड के नीचे एक ऑप्शन नज़र आता है प्रेस स्कीम स्कीम अप्लाई। देखिए स्कीम अप्लाई, तो यहाँ पर इसी प्रेस स्कीम अप्लाई पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको इस प्रकार की कुछ जानकारी दिखाई देती हैं, जिसमें देखिए आपको सेशन ऑटोमेटिक है। यहाँ पर स्कीम आपको सेलेक्ट कर लेनी है। अभी यहाँ पर सिर्फ दो ही स्कीम शो हो रही हैं, बाद में हो सकता है यहाँ पर एमबीसी ओबीसी वगैरह सारी जो भी स्कीम्स हैं, जो भी सोलह प्रकार की यहाँ पर स्कॉलरशिप बता रखी है वो सभी शो हो जाए। तो अभी तो सिर्फ यहाँ पर दो ही हो रही हैं, तो मैं दो की बात कर लेता हूँ, बाकी सारी प्रोसेस वैसे ही आगे रहने वाली है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपको जिसका करना है उसको सेलेक्ट कर ले। जैसे मान लीजिए मैं S T student class six से टू एट की बात कर रहा हूँ, तो इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर डेट स्टार्ट वगैरह भी दे रखी, देखिए पच्चीस अगस्त दो हज़ार बाईस और एंड डेट जो तीस नौ दो हज़ार बाईस है, auto lock after one days. तो यहाँ पर आप ध्यान दें जो शेड्यूल दे रखा है वो पच्चीस अगस्त दो हज़ार बाईस से शुरू हो चुका है और तीस सितंबर दो हज़ार बाईस तक। देखिए यहाँ पर तारीख भी दे रखी है, ये ऑटो लॉक यहाँ पर एक दिन के बाद हो जाएगी। तो यहाँ पर पूरी जानकारी दे रखी है। अब आप यहाँ पर देखें सौ स्टूडेंट्स, तो आपको सौ स्टूडेंट पर क्लिक कर देना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो नीचे आपके सामने क्लासेस शो हो जाती हैं। जो भी क्लासेज हैं स्कॉलरशिप से रिलेटेड वो क्लासेज यहाँ पर आ जाती हैं। हमारे विद्यालय में भी देखिए सिक्स सेवन ही हैं, तो यहाँ पर दो ही क्लासेज नज़र आ रही हैं। हो सकता है आपकी आठवीं भी हो तो यहाँ पर वो आपको नज़र आ जाएगी। टोटल स्टूडेंट एलिजिबल हैं, उनकी संख्या यहाँ पर आ जाती है। देखिए ये सिर्फ यहाँ पर एस टी स्टूडेंट की ही जानकारी खुली है। आप जैसे यहाँ पर एस सी, ओ बी सी या एम बी सी जो भी हैं उनकी जानकारी देखना चाहते हैं तो जैसे आप उनको यहाँ पर फिल करेंगे तो वो भी यहाँ पर आ जाएगी। सिर्फ यहाँ पर अभी एस टी स्टूडेंट की आ रही है तो टोटल स्टूडेंट्स एलिजिबल कितने हैं वो संख्या आ जाती है। Total student verify by school, अगर आपने यहाँ पर वेरीफाई कर दिया है तो उनकी संख्या आ जाएगी। जैसे मान लीजिए मैंने सातवीं में एक स्टूडेंट का वेरीफाई कर दिया है तो उसकी एक की यहाँ पर संख्या आ चुकी है। टोटल स्टूडेंट पेंडिंग अभी बता रखे हैं तो देखिए यहाँ पर वो भी आ जाएंगे। टोटल स्टूडेंट लॉक अभी लॉक नहीं हुई है तो यहाँ पर जीरो जीरो है। रिजेक्ट का भी अभी यहाँ पर जीरो जीरो है। अब देखिए यहाँ पर जिस भी क्लास का आपको करना है, मान लीजिए मैं यहाँ पर सातवीं क्लास की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर जो देखिए जो टोटल स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं जिनमें ये फर्स्ट वाली रो है एलिजिबल स्टूडेंट्स की, इसी रो के फर्स्ट जो जिस पे भी आप करना चाहते हैं उस पर आप क्लिक कर दें। जैसे आपने इस पर क्लिक किया तो नीचे आपकी स्टूडेंट की लिस्ट खुल जाती है। देखिए यहाँ पर आपको देखिए जो स्टूडेंट हैं एलिजिबल उनकी जानकारी आ जाती है। यहाँ पर देखिए कृपया विद्यालय में दिए गए मॉड्यूल लाभार्थी योजनाओं के लिए अनिवार्य छात्र सूचना में संबंधित प्रविष्टि करें। वो मैं आपको शुरू में ही बता चुका हूँ कि आपको shala darpan से किस प्रकार करना है। जैसे ही आपने सारी जानकारी कंप्लीट कर ली है तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट के नेम, मादर नेम और उनकी कास्ट, जेंडर, क्लास और स्टेटस और यहाँ पर रिजेक्ट वगैरह के भी ऑप्शन आपको नज़र आ जाते हैं। अभी देखिए स्टेटस में नॉट अप्लाइड येट आ रहा है, मैंने एक का यहाँ पर फिल कर दिया है तो देखिए अप्लाइड ऑन तारीख भी यहाँ पर आई हुई है। तो इस प्रकार आपको स्टेटस में ये जानकारी दे दी जाएगी। अब जिस स्टूडेंट का आप यहाँ पर करना चाहते हैं तो उसके यहाँ पर देखिए आई का बटन दे रखा है, मतलब आग का बटन दे रखा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे मान लीजिए मैं एक स्टूडेंट का आपको जो है करके बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए मुझे इसी स्टूडेंट का यहाँ पर करना है तो इस आग वाले बटन पर मुझे क्लिक करना है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर स्टूडेंट की पूरी जानकारी सामने आ जाती है। यहाँ पर स्कीम रूल्स भी आ जाता है, class six seven eight, caste S T gender all यहाँ पर आ जाता है। यहाँ पर ज़रूरी सूचनाएं आपको अपडेट कर लेनी है। यहाँ पर देखिए बेसिक इंफॉर्मेशन आ जाती है, सारी जो स्टूडेंट है उसकी एन आई सी I D, उसकी पूरी जानकारी यहाँ पर आ जाती है। इसको आप अच्छे से पहले ही चेक कर लें ताकि बाद में कोई दिक्कत ना हो। इसके बाद देखिए यहाँ पर मैंडेटरी इंफॉर्मेशन, जो आवश्यक सूचनाएं हैं वो आपको कंप्लीट कर लेनी है। जैसे ये कंप्लीट होगी तो यहाँ पर राइट का निशान आपको मिलेगा। अगर आपने ये जानकारी कंप्लीट नहीं की है तो आपको यहाँ पर क्रॉस का निशान जो है मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए आधार नंबर है, authentication होने के बाद ऑटोमेटिक यहाँ पर सही आ चुके हैं। जनआधार यहाँ पर कंप्लीट हैं। इसी प्रकार यहाँ पर देखिए स्टूडेंट के जो मदर हैं जिसका भी यहाँ पर जनआधार से लिंक अकाउंट है वो ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाता है। अगर स्टूडेंट का अकाउंट जनआधार से लिंक है तो स्टूडेंट का अकाउंट भी यहाँ आ सकता है। अभी यहाँ पर स्टूडेंट का अकाउंट नहीं है, उसकी मदर का यहाँ पर जो है अकाउंट लिंक है तो उनकी मदर का यहाँ पर अकाउंट आ चुका है। यहाँ पर छात्रवृत्ति उनके मदर के अकाउंट में जाएगी, आप उसको अच्छे से चेक कर लें। वैसे तो जनआधार में लिंक है तो कोई दिक्कत है नहीं। इसके बाद देखिए यहाँ पर रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स आप अच्छे से चेक कर लें कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर चाहिए। तो देखिए यहाँ पर इनकम सर्टिफिकेट जो आय प्रमाण पत्र में शुरू में आपको बता चुका हूँ कि इनकम सर्टिफिकेट चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए, जनआधार सर्टिफिकेट जो आधार जनआधार है वो सर्टिफिकेट यहाँ पर स्टूडेंट का चाहिए और बर्थ सर्टिफिकेट भी यहाँ पर चाहिए। यहाँ पर मूल निवास की बाध्यता यहाँ पर दे नहीं रखी, फिर भी आप चाहे तो उसको ले सकते हैं। इसी प्रकार देखिए यहाँ पर फैमिली इनकम भी शो हो रही है। देखिए वो जो ज़रूरी सूचना अपडेट है उसमें आप फिल करेंगे और जो प्रपत्र नाइन है वहाँ पर भी आप इसको फिल कर दें तो यहाँ पर ये इनकम शो हो जाएगी। यहाँ पर देखिए टैक्स पेबल यहाँ पर नो, जैसे हमने वहाँ पर नो किया था तो यहाँ पर आ चुका है। स्कॉलरशिप टाइप यहाँ पर डैश स्कॉलरशिप आया हुआ है। अब यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शन मिलता है अप्लाई का। देखिए अभी application status no applied yet आया है। अब यहाँ पर आपको अप्लाई का ऑप्शन नज़र आ रहा है। जैसे आप इस अप्लाई वाले सारी जानकारी पहले आप अच्छे से चेक कर लें, कंप्लीट है तो इसके बाद ही आप यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक करें। जैसे आप अप्लाई पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर जो स्टूडेंट का देखिए अप्लाइड सक्सेसफुली, यहाँ पर अप्लाई सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पर स्टूडेंट की स्कॉलरशिप भर चुकी है। इसके बाद आप यहाँ से इसको कट कर दें। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं जो स्टूडेंट की हमने यहाँ पर अप्लाई की थी उसकी अप्लाई डेट यहाँ पर आ चुकी है। अभी देखिए यहाँ पर और कोई दिक्कत है नहीं। इस प्रकार आप सभी स्टूडेंट जो कक्षा छः सात आठ के हैं और सभी कैटेगरीज हैं जो एलिजिबल कैटेगरी हैं उनकी यहाँ पर आप प्री जो स्कॉलरशिप पोर्टल है, स्कॉलरशिप पोर्टल उस पर इंचार्ज mapping के द्वारा उसको कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको यहाँ पर साइड में देखिए इसके स्टेटस वगैरह भी आप जान सकते हैं। यहाँ पर देखिए लॉक स्टूडेंट की लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी। अभी लॉक है नहीं तो यहाँ पर अभी वो आएगी नहीं। इसी प्रकार यहाँ पर रिपोर्ट्स में देखिए आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, स्टूडेंट काउंट रिपोर्ट देख सकते हैं या और स्टेटस रिपोर्ट आप देख सकते हैं। जैसे मान लीजिए स्टूडेंट काउंट रिपोर्ट आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर जानकारी मिल जाती है। यहाँ पर तो देखिए जैसे आपने इस पर क्लिक किया स्टेटस पर तो यहाँ पर देखिए सेशन ऑटोमेटिक है। यहाँ पर आप क्लास सेलेक्ट कर लें। यहाँ पर सभी क्लासें दे रखी हैं तो यहाँ पर जिस क्लास का आप स्टेटस चेक करना चाहते हैं उसी पर क्लिक कर दें और यहाँ पर सेक्शन सेलेक्ट कर लें। और यहाँ पर देखिए स्कॉलरशिप किस टाइप की है तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें। मैंने यहाँ पर जो प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप और एस टी स्टूडेंट का किया है क्लास सिक्स टू एट, तो इसी ऑप्शन पर मैं आप क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर शो स्कॉलरशिप डाटा आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो नीचे आपको ओवरऑल स्कूल समरी नज़र आ जाती है। देखिए देखिए यहाँ पर टोटल स्टूडेंट दे रखे हैं कितने हैं और टोटल स्टूडेंट की आइडेंटिफाई में से दो की की हैं। टोटल एलिजिबल स्टूडेंट दो आ चुके हैं। टोटल स्कॉलरशिप अलॉटमेंट दो की हो चुकी हैं। यहाँ पर देखिए अभी लोग जीरो हैं और स्कॉलरशिप जो है वो यहाँ पर प्रकार बता रखा है। नीचे आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पर देखिए नेम ऑफ स्कॉलरशिप वो आ जाता है, number of student with allocate scholarship है और अभी देखिए यहाँ पर जो लॉक और ट्रांसफ़र स्कॉलरशिप डीओ तो यहाँ पर अभी जीरो है। ये जैसे डीओ से लॉक्ड हो जाएगी तो यहाँ पर उसका स्टेटस भी आपके सामने शो हो जाएगा। यहाँ पर आप प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप और एसटी स्टूडेंट, यहाँ से स्टूडेंट की लिस्ट भी आप देख सकते हैं। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर स्टूडेंट के नाम आ जाते हैं, नेम जो स्टूडेंट नेम है, क्लास और जेंडर और कास्ट उनकी यहाँ पर शो हो जाती है। तो इस प्रकार आप उनका स्टेटस यहाँ से भी देख सकते हैं। यहाँ पर स्टेटस आप कई तरीके से देख सकते हैं। एप्लीकेशन स्टेटस भी आप चाहे तो यहाँ से देख सकते हैं। जैसे आपने एप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक किया तो यहाँ पर देखिए जो अलॉटमेंट सेशन है और यहाँ पर स्टूडेंट के एस आर नंबर से भी आप जो है, जैसे आप स्टूडेंट के एस आर नंबर यहाँ पर डालते हैं और सो स्टूडेंट एप्लीकेशन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से उसकी लिस्ट भी आप देख सकते हैं। इसी प्रकार आपको यहाँ पर सभी चीज़ें मिल जाती है। रिजेक्ट एप्लीकेशन अगर हो जाता है तो यहाँ देख सकते हैं, करेक्शन रिजेक्टेड तो यहाँ पर मिल जाता है, यूजर मैनुअल है, कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन। इस प्रकार इस प्रकार आपको यहाँ पर जो प्री scholarship है वो किस प्रकार फिल करनी है उसकी पूरी प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप शुरू से लेकर एंड तक मैंने आपको इस वीडियो में देने का प्रयास किया। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी, जानकारी अच्छी लगी तो लाइक शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि ऐसी लेटेस्ट जानकारी मैं आपको लगातार देता रहता हूँ। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।